देखो क्या होता है ना कि हमें अक्सर पता नहीं होता है, हमें बस ये पता होता है। मैं अगर साफ तौर पे पूछूं, जैसे मैं पटना में भी रहा हूं, वहां मैं बच्चों से पूछूंगा बेटा किसकी तैयारी कर रहा है भाई, तो बोलता है यार एस एस सी की कर रहा हूं। उसको यहां तक ये नहीं पता कि एस एस सी में कितने पेपर्स होते हैं, एम टी एस भी है, सी जी एल भी है, सी एच एस एल भी है, कितने पेपर्स हैं यही नहीं पता। यार अगर जब तुम्हें पता ही नहीं है तो motivation कहां से मिलेगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको ये बोल दूं कि हाँ ये दुकान तुम्हें चलाना है तो बस आप दुकान चलाओगे, लेकिन अगर मैं आपको ये बोल दूं कि उस दुकान के मालिक तुम हो, यहां पर दुकान चलाने में इस तरीके से प्रॉफिट होता है, इस महीने एक लाख रुपए आएंगे, अगले महीने दो लाख रुपए आएंगे, आपका motivation झुकाव ऑलरेडी उसके तरफ बढ़ जाएगा। आप जो है अपनी गाड़ी को चौथे गियर से पांचवें गियर में भगाना शुरू करोगे। सेम कहानी यहां पर भी है। अगर हमें यह पता हो कि जिस एग्जाम की मैं तैयारी कर रहा हूं उसमें क्या क्या फायदे होते हैं ना, तो आज से ही हमारी एनर्जी और हमारी motivation डबल हो जाएगी। और ये बात मैं एज ए एस्पिरेंट जानता हूं क्योंकि ये चीज मैंने फील की है। बच्चे मेरे पास फोन करके पूछते हैं कि सर आप कैसे मोटिवेटेड रहते हो या हम मोटिवेटेड कैसे रहें, हमें ये बताओ। मैं बार बार बोलता हूं आपको कि आपके जिंदगी के motivation का सोर्स कभी भी आपका इकोनॉमिक बैकग्राउंड नहीं हो सकता है। कभी भी आपके पापा बीमार है इस कारण से आप एस एस सी सी जी एल नहीं निकालोगे। आपकी शादी हो रखी है, आपके हस्बैंड ने आपको छोड़ दिया है, डाइवोर्स हो गए हो, इस कारण आप एस एस सी सी जी एल नहीं निकालोगे। एक स्ट्रॉन्ग रीजन होना चाहिए, एक स्ट्रॉन्ग रीजन ऐसा रीजन होना चाहिए कि जब तक साला उसको अचीव नहीं कर लिया ना, रुकेंगे नहीं। क्योंकि बीमारी को पैसे से ठीक किया जा सकता है, अस्पताल में इलाज करा के ठीक किया जा सकता है। अगर आज आप प्रॉब्लम है पैसे की, कल के दिन आपकी कोई लॉटरी लग सकती है, उससे आप ठीक हो सकते हैं, कहीं ना कहीं किसी तरीके से आप जुगाड़ कर सकते हैं। लेकिन एक स्ट्रांग will power, एक स्ट्रांग motivation अगर आपको चाहिए एस एस सी क्लियर करने के लिए, तो वो होता है एक एम्बिशन, वो होता है एक एम, जो शुरू से आपको उस पोस्ट के लिए काफी रुझान देता है, आपको शुरू से प्रिपेयर करता है। जैसे मैंने जब अपनी एस एस सी की तैयारी शुरू की थी तो सबसे पहले मैंने सभी पोस्टों के बारे में जानकारी निकाली, ये पोस्ट है, ये पोस्ट है, ये पोस्ट है, ये पोस्ट है। और इसीलिए आप हमेशा देखोगे मेरा मेरा जो माइंडसेट है, मेरा जो फिक्स है, वो मेरा ये लोगो है कि मुझे ये चाहिए। और आपने मेरा टेलीग्राम भी देखा होगा, मैथ्स बाय आदित्य रंजन, उस टेलीग्राम पर भी अगर आप मेरा लोगो देखोगे तो वो लोगो आपको ये मिलेगा हमेशा, ये कैप, ये बेल्ट और ये सितारे। और ये किसका है ये अब सर्च करना आपका काम है कि ये किस डिपार्टमेंट का है। बस इतना बोलूंगा, एस एस सी सी जी एल के माध्यम से ये डिपार्टमेंट मिलता है। और ये डिपार्टमेंट ही मेरा पहला नंबर है मेरे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, जब मैं एस एस सी सी जी एल दो हज़ार उन्नीस के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए गया था। तो क्योंकि मैंने इसको जिया है, मैंने इसको महसूस किया है, मैं इसके लिए पल पल सोचता हूं, ये मेरे जहन में है। वही चीज अगर आपके जहन में हो तो मजा आ जाए।
बढ़िया से पढ़ाई करो। बाकी आज के बारे में अगर हम आपको बताएं तो मेरे भाई मैथ्स अगर आपको शून्य से सब कुछ का पढ़ना है एकदम जीरो टू हीरो लेवल, तो आपके दो प्यारे बैच हैं जनाब, एक मैथ्स का रिकॉर्डेड बैच और दूसरा हमारा मैथ्स का लाइव बैच। मैथ्स के रिकॉर्डेड बैच में सर हमने सब कुछ पढ़ा रखा है और हमेशा से शुरू से एक बात बोलते आए हैं, जो भी बच्चा शून्य लेवल से मैथ्स पढ़ना चाहता है, अपने हिसाब से पढ़ना चाहता है, जल्दी ख़त्म करना चाहता है, वो मैथ्स का रिकॉर्डेड बैच ले। सिलेक्शन इस बैच से भी होते हैं, ऑल इंडिया रैंक एट जो हैं वो मैथ्स के रिकॉर्डेड बैच के हैं, ठीक है। और ये मिलता है आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन से और ये इसका इंक्वायरी नंबर है, आप इस बार देखेंगे तो।
ठीक है। इसकी वैलिडिटी जो होती है जनाब लाइफ टाइम होती है और ये कभी ख़त्म नहीं होता। आप आराम से छः सौ निन्यानवे में मैथ्स की तैयारी कर सकते हैं किसी भी प्रतियोगिता एग्जाम के लिए। दूसरा जो हमारा बैच होता है वो होता है हमारा चैंपियंस बैच। जिस बैच जिस बच्चे के पास में समय है, जो एकदम बिगिनर है और जो वक्त लेकर तैयारी करना चाहता है, वो चैंपियंस बैच ले। जो आपके ऑल इंडिया रैंक सिक्स है सी पी ओ के, उन्होंने चैंपियंस बैच लिया हुआ था, सबसे पहला चैंपियंस बैच जो आया था दस अगस्त को, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी हमारा उसी एप्लीकेशन आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन से मिल जाएगा और यहाँ पर ये भी सभी एग्जाम्स के लिए हमारे यूजफुल होता है। इसमें डेली लाइव क्लासेस चलती हैं। आप इसमें जल्दी जल्दी सिलेबस खत्म नहीं कर सकते, मैं जैसे जैसे पढ़ाऊंगा वैसे होगा, रोज होगा, लाइव होगा, समझ में बड़ा ज़बरदस्त आएगा, ये गारंटी मेरी है, ठीक है। तो आप यहाँ पर इसे ले सकते हैं आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन से।